नमस्कार, मैं अर्चित आप सभी के सामने एक और नई वीडियो के साथ प्रस्तुत हूँ। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे एक ऐसे इक्विपमेंट की जो medical फील्ड में अपनी एक अलग इम्पोर्टेंस रखता है। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं parts of stethoscope की। stethoscope एक ऐसा इक्विपमेंट है जो आपने हर एक डॉक्टर के पास ज़रूर देखा होगा। चलिए अब हम चर्चा करते हैं इसके parts के बारे में। अगर मेनली इसके parts की बात करें तो उसे तीन parts पार्ट में बांटा गया है, जिसमें एक चेस्ट पीस, ट्यूब और हेडसेट आता है। अब हम इसके हर एक पार्ट को detail में पढ़ेंगे एक एक करके। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं हेडसेट की। हेडसेट में मेनली दो पार्ट आते हैं, एक ईयर टिप जिसे ईयर पीस भी बोलते हैं और दूसरा पार्ट होता है ईयर ट्यूब। आइए थोड़ा detail करते हैं इसका। सबसे पहले हम बात करते हैं हेडसेट के पहले पार्ट ईयर टिप या ईयर पीस की। यह ईयर ट्यूब में लगा हुआ होता है और इसे हम ईयर में लगाते हैं। यह हार्ड मटेरियल या सॉफ्ट मटेरियल किसी का भी बना हुआ हो सकता है, लेकिन for a safety purpose soft rubber का बना हुआ ईयर पीस ही प्रेफर किया जाता है। अब हम बात करते हैं हेडसेट के अगले पार्ट ईयर ट्यूब के बारे में। ईयर ट्यूब किसी भी मेटल या एल्यूमिनियम अलॉय का बना हुआ हो सकता है। इसका एक पार्ट ईयर टिप या ईयर पीस से जुड़ा हुआ होता है और इसका दूसरा पार्ट tubing से जुड़ा हुआ होता है। जिस फ्रिक्वेंसी की साउंड को डायफ्राम रिसीव करता है वो tubing से होती हुई ईयर ट्यूब में पहुंचती है और इसके माध्यम से ईयर टिप से होती हुई ईयर में पहुंच जाती है, जिससे कि हमें साउंड क्लियर सुनाई दे सके। अब हम बात करते हैं stethoscope के अगले पार्ट tubing के बारे में। tubing जिसका एक पोर्शन ईयर ट्यूब और दूसरा पोर्शन स्टेम से अटैच होता है, स्टेम चेस्ट पीस से अटैच होता है। सिंगल ल्यूमन tubing और डबल ल्यूमन tubing दोनों तरीके की tubing आती हैं, लेकिन डबल ल्यूमन tubing का बेनिफिट ये है कि जो एक्स्ट्रा रबिंग नॉइज़ होती है उसको ये एलिमिनेट कर देता है, जिससे कि साउंड की क्वालिटी अच्छी सुनाई देती है। जिस फ्रिक्वेंसी की साउंड को डायफ्राम रिसीव करता है उस फ्रिक्वेंसी को मेंटेन करने में tubing हेल्प करता है। अब हम बात करते हैं stethoscope के अगले और लास्ट पार्ट चेस्ट पीस के बारे में।
चेस्ट पीस के दो पार्ट होते हैं, एक डायफ्राम और एक बेल, लेकिन किसी किसी में बेल एब्सेंट होता है और केवल डायफ्राम प्रेजेंट होता है। अब हम बात करते हैं डायफ्राम के बारे में। डायफ्राम जो कि एक रबर ट्यूब के द्वारा चेस्ट पीस से अटैच होता है। डायफ्राम के द्वारा साउंड को रिसीव किया जाता है और जो चेस्ट पीस से होती हुई स्टेम से अटैच tubing के द्वारा यह ट्यूब में पहुँचा दी जाती है और इसके द्वारा एक निश्चित फ्रिक्वेंसी की साउंड ईयर तक पहुँचती है। अब हम बात करते हैं इसके अगले पार्ट बेल के बारे में। बेल का यूज़ बच्चों की हार्ट बीट को सुनने के लिए पेडिट्रिशियंस यूज़ करते हैं या फिर बेल का यूज़ बहुत ही पतले यानी कि थिन लोगों की हार्ट बीट को मेज़र करने के लिए भी किया जाता है, लेकिन किसी किसी stethoscope में बेल एब्सेंट होता है और केवल डायफ्राम प्रेजेंट होता है। चेस्ट पीस के द्वारा एक निश्चित फ्रिक्वेंसी की साउंड को मेज़र करके ईयर तक पहुँचा दिया जाता है। इसी के साथ हमने stethoscope ke sare parts को पढ़ लिया है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे हमें हौसला मिलता है। और कमेंट करके बताइए कि अगली वीडियो आप किस पे चाहते हैं।